Conservation of Angular Momentum. अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पर बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो देखो होता क्या है, हमारे पास कंजर्वेशन ऑफ लीनियर मोमेंटम होता था, वैसे ये कंजर्वेशन ऑफ Angular Momentum. तो हमारे पास हम लिखेंगे कि भाई हमारे पास जो टॉर्क होता है उसको हमने क्या देखा था, वो होता है D L upon D T. अगर किसी तरीके से टॉर्क की वैल्यू ज़ीरो हो जाए, if torque is equal to zero, इसका मतलब D L upon D T की वैल्यू ज़ीरो है, इसका मतलब एल में कोई चेंज नहीं है, इसका मतलब Angular Momentum will be constant. और कांस्टेंट का मतलब क्या है, जो इनिशियल है वही फाइनल के बराबर है। यही हो गया हमारा कंजर्वेशन ऑफ Angular Momentum. अब इसका बहुत ही अच्छा सा एग्जाम्पल देखते हैं। मान लो हमारे पास यहाँ पर, वो आपने देखा होगा ना, इस तरीके से बैठ जाते हैं एक स्टूल पे, फिर स्टूल घूमता है, फिर हाथ को चौड़ा करते हैं, फिर वापस पतला करते हैं। यहाँ पे हमारे पास मास होता है, ओमेगा की वैल्यू कभी कम होती है कभी ज़्यादा होती है, तो वही देख लेते हैं। मान लो हमारे पास यहाँ पर इस तरीके से ये घूम रहा है ओमेगा से, यहाँ पर हमारे पास मास एम है, यहाँ पर मास एम है, घूमे जा रहे हैं घूमे जा रहे हैं घूमे जा रहे हैं, कोई बात नहीं, इसका कुछ Angular Momentum होगा, ठीक है ठीक है। अब इसके बाद हमने क्या किया, उनको थोड़ा दूर करना शुरू कर दिया। तो पहली बात तो ये दूर वैसे ही क्यों नहीं जा रहे थे, इनको मैंने यहाँ पे कुछ टेंशन वेंशन लगा करके पकड़ रखा था, है ना, इसीलिए तो जब वो घूम रहा था नहीं तो बाहर फेंकते उन पर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा होगा, तो अभी तो बाहर क्यों नहीं जा रहे, हमने रोक रखा था इसको। तो हमने जो भी फोर्स को कम ज़्यादा करके उनको दूर कर दिया। अब मैंने इनको दूर किया तो मैंने जो भी फोर्स लगाया होगा ना, वो इस तरीके से लगाया होगा कि वो इसके सेंटर की तरफ पॉइंटेड है ना। यहाँ पे सेंट्रीफ्यूगल ऐसे था, हमने तो इस तरफ लगा रखा था, सेंट्रीफ्यूगल ऐसे था, हमने तो इधर लगा रखा था। तो ये जो भी फोर्सेज हैं ये सब सेंटर से पास होते हुए फोर्सेज हैं। इन सभी सेंटर से पास होते हुए फोर्सेज के कारण इस एक्सिस के अबाउट कोई भी टॉर्क नहीं आएगा, ठीक है। तो हमने इसको दूर कर दिया, टॉर्क ज़ीरो था, है ना। तो एग्जाम्पल में हमारे पास torque is equal to zero है। अगर टॉर्क की वैल्यू ज़ीरो है, इसका मतलब हम लिखेंगे I omega initial will be equal to I omega final. अब इस पर्टिकुलर केस में हो क्या रहा है कि जब भी हम हमारे पास ये आ, मास को आगे पीछे करते हैं इस तरीके से, तो उस केस में हमारे पास मास का एक्सिस से डिस्टेंस ही तो चेंज हो जाता है। देखो ये डिस्टेंस चेंज हो गया। अगर ऐसा होएगा तो हमारे पास मोमेंट ऑफ इनर्शिया बदल जाएगा, मास का पोजीशन चेंज होते ही। अब देखो यहाँ पर यही करना है हमें। इनिशियल केस में हम यहाँ पर देखते हैं हमारे पास अगर ये लेंथ थी एल, ये है मान लो टू एल, ये मास एम है, ये मास एम है, तो यहाँ पर हम इनिशियली मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना बोल सकते हैं, उसकी वैल्यू हो जाती है M L square times two. ये तो हमारे पास मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ गया इनिशियल। ओमेगा इनिशियल मुझे ओमेगा ही दिया हुआ है, ठीक है, तो इसको भी ओमेगा इनिशियल लिख देते हैं। चलो लेट्स से ये।
will be equal to moment of inertia final. बताओ भाई फाइनली मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना है? दो मास है तो जो भी होगा डबल होगा, लेकिन किस चीज़ का, मास टाइम्स डिस्टेंस अब हो गया है हमारे पास टू एल के बराबर, इसका हमें स्क्वायर करना पड़ेगा ऐसे, ठीक, टाइम्स ओमेगा फाइनल। यहाँ पर आप देखोगे एम एल स्क्वायर से एम एल स्क्वायर तो कट जाएंगे, हमारे पास वैल्यू बचती है, अच्छा टू से टू भी कट जा रहा है, हमारे पास आता है omega initial divided by four will be equal to omega final. तो जब भी हमारे पास इस तरीके से ये मोशन होता है तो उस केस में हम देखते हैं कि ओमेगा को आप ऐसे निकाल सकते हो moment of inertia, sorry moment of inertia के साथ में उसको रिलेट करके। अब देखो सवाल उठता है कि हम इसमें ऐसे भी तो अप्रोच कर सकते थे कि भाई एनर्जी कंजर्व करके निकाल लें तो क्या होता। अगर मान लो मैं ये अप्रोच लगा था, क्या अप्रोच लगा था, kinetic energy initial will be equal to kinetic energy final. अगर मान लो मैं ये करना चाहता तो इससे मेरे पास क्या था, half I initial omega initial का square will be equal to half I final omega final का भी स्क्वायर। इससे भी मेरे पास कुछ फाइनल ओमेगा निकल के आती। तो हमने ये नहीं किया, भाई क्यों नहीं किया ये, ये गलत तरीका है ना, दिस इज़ गलत, ये वाला हमारा करेक्ट है। तो ऐसा क्यों है? तो इसका जवाब ये उठता है कि भाई यहाँ पर मान लो मैं एक स्प्रिंग की तरह होता, इनके ऊपर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लग रहा है और फिर इनका डिस्प्लेसमेंट भी इधर हो गया है, मैंने इनको पकड़ने के लिए इस तरीके से फोर्स लगा रखा था और मेरे हाथ का डिस्प्लेसमेंट इधर हो गया है, तो बेसिकली इनके इन मास वगैरह ने मेरे ऊपर कुछ पॉजिटिव वर्क कर दिया, राइट, उनने तो इधर फोर्स लगाया था, इधर ही वर्क कर दिया, बेसिकली उनकी एनर्जी मैंने एब्जॉर्ब कर ली अपने अंदर। तो जब ऐसे वो बाहर जा रहा है तो मैंने एनर्जी एब्जॉर्ब कर ली। अब मैं इंसान हूँ, स्प्रिंग होता तो वो एब्जॉर्ब करके स्टोर कर सकता था, इंसान हूँ तो मैं एब्जॉर्ब करके रख नहीं पाया उसको, ए टी पी वी टी पी बना लिया होगा, कुछ हुआ होगा पता नहीं। फिर जब उनको मैं वापस लाऊंगा तो मुझे वो एनर्जी उन्हें वापस देनी पड़ेगी। तो इनफैक्ट ऐसा होता भी है, इसीलिए यहाँ से अगर इसे घूमते हुए को मुझे वापस लाना है तो मुझे उनको एनर्जी देनी पड़ेगी और इसीलिए उसको वापस लाना मुश्किल भी होता है। तो यहाँ पे हम एनर्जी कंजर्व नहीं कराते हैं, है ना, work done is not equal to zero. यहाँ पे ये चीज़ लिख लो, इन केसेस में work is not equal to zero. जो फोर्स इनको इधर उधर मूव करा रहा है वो कुछ ना कुछ वर्क ज़रूर करता है, कभी पॉजिटिव करेगा कभी नेगेटिव करेगा। इसलिए इस तरीके से हम ओमेगा फाइनल नहीं निकालते हैं, हम Angular Momentum के कंजर्वेशन से ओमेगा फाइनल निकालते हैं। अब इस पे बेस्ड बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं तो उनको देखते हैं। A mass m moves in a circle on a smooth horizontal plane with velocity v naught at radius r naught. The mass is attached to a string which passes through a smooth hole in the plane as shown. The tension in the string is increased gradually and finally m moves in a circle of radius r naught by 2. The final value of kinetic energy is. अब देखो यहाँ पे हो क्या रहा होगा, पहले इसको क्वालिटेटिवली समझते हैं। हमारे पास यहाँ पर एक मास है जो इस तरीके से रोटेट कर रहा था और उसकी कुछ वेलोसिटी we not है और जब ये रोटेट कर रहा था तो बताओ रस्सी में कुछ टेंशन हो गया नहीं? रस्सी में कुछ ना कुछ टेंशन तो है। अच्छा, रस्सी में इधर टेंशन है टी, तो यहाँ पर अगर इस रस्सी की मैं बात करूँ तो रस्सी को नीचे खींचने के लिए मुझे उतना ही फोर्स लगाना पड़ेगा, टेंशन टी। और अगर मैं बोल रहा हूँ कि भाई मैंने इस रस्सी को इतना खींचा कि अब इसका रेडियस हाफ हो गया आर नॉट बाई टू, तो ये तो बात पक्की है कि हमने इसको डिस्प्लेसमेंट भी इस तरफ किया है आर बाई टू, और टेंशन की वैल्यू चेंज होती रहेगी, थोड़ा थोड़ा खींचते जाओगे टेंशन की वैल्यू बदलती जाएगी, टेंशन की वैल्यू इज़ नॉट फिक्स्ड, पर डायरेक्शन तो सेम है। जो भी इंसान या एक्सटर्नल एजेंसी इसको इस तरफ खींच रही है उसने कुछ वर्क डन तो किया है, किस पे किया है? सिस्टम पे। तो इसकी काइनेटिक एनर्जी जो इनिशियल थी, फाइनल काइनेटिक एनर्जी उससे ज़्यादा रहेगी, कुछ ना कुछ काइनेटिक एनर्जी चेंज होगी। तो ये एक और एग्जांपल हो गया इस चीज़ का कि भाई हम ये नहीं करते हाफ आई ओमेगा इनिशियल का square is equal to half I omega final का स्क्वायर, ऐसा हम नहीं करते हैं, क्योंकि यहाँ पे हम क्लियरली देख सकते हैं हमारे पास काइनेटिक एनर्जी चेंज होने वाली है। अब यहाँ पे देखो हमारे पास ये जो फोर्स लग रहा होगा रस्सी की टेंशन का टी, वो सेंटर की तरफ पास होता हुआ फोर्स है, सेंट्रीपीटल फोर्स है, उसका नाम ही है सेंट्रीपीटल। तो मैं बोल दूंगा भाई हमारे पास torque due to tension will be equal to zero. अब यहाँ से आपका काम है वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करो, फिर इसका सोल्यूशन देखेंगे। इसका करेक्ट आंसर है बी। सॉल्व करते हैं तो देखो हमारे पास final value of kinetic energy पूछिए, बेसिकली फाइनल वेलोसिटी मिल जाए तो मेरा काम हो जाएगा। अब मैं क्योंकि मेरे पास टॉर्क की वैल्यू ज़ीरो है, किस पॉइंट के अबाउट है ना, तो ये भी यहाँ पे लिखना ज़रूरी है, अबाउट सेंटर, बस उसी पॉइंट के अबाउट टॉर्क ज़ीरो होगा, उसी के अबाउट हम कैलकुलेशन भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि इस पॉइंट के अबाउट से बैठ के देखने लगूँ तो कभी टेंशन इधर थी कभी टेंशन इधर थी, टॉर्क की वैल्यू हर क्षण बदलती रहेगी, कैलकुलेट ही नहीं कर पाएंगे। अगर हमारे पास टॉर्क की वैल्यू ज़ीरो है तो मैं लिख दूंगा भाई हमारे पास Angular Momentum कंजर्व रहेगा, L initial will be equal to L final. अब ये एक पॉइंट ऑब्जेक्ट है जिसका मास है एम, इसकी वेलोसिटी है we not, इसके हिसाब से हम सॉल्व करें। देखो भाई इसकी वैल्यू सीधे सीधे आ जाती है मेरे पास। इनिशियली जो Angular Momentum है वो है M V naught into radius R, और फाइनली इसके बाद हमारे पास मास की वैल्यू तो चेंज नहीं हो रही, मास की वैल्यू वही है, वेलोसिटी कुछ चेंज हो जाएगी, मुझे नहीं पता उसकी वैल्यू कितनी है, और रेडियस हमारे पास आर बाई टू कर दिया है, और जैसे ही रेडियस की वैल्यू आर बाई टू कर दिया, यहाँ से देखो सब कुछ कट जाता है हमारे पास, एम से एम कट गया, आर से आर कट गया, वेलोसिटी की वैल्यू आ जाती है भाई मेरे पास two of times V naught के बराबर हो जाएगी। तो finally kinetic energy, kinetic energy final की वैल्यू कितनी हो जाती है, वो हो जाती है half m v square which is equal to half m into two V naught का square which will be equal to two m V naught का square. B is our correct answer.
अब यहाँ पर और एक चीज़ देखो, आपने ये जो Angular Momentum लिखा, इसी को लिखने का और एक तरीका हो सकता है। इसको लिखने का तरीका क्या हो सकता है, मैं इसको इस फॉर्मेट में लिखना चाहता हूँ। लेट से मैं moment of inertia initial into omega initial will be equal to moment of inertia final into omega final, ऐसे लिखना चाहूँ तो भी इसको सॉल्व किया जा सकता है। Initial moment of inertia कितना होगा, मास एम है, आर डिस्टेंस की दूरी पर है, तो इसको हम लिखेंगे M R square. Omega initial कितना है, ओमेगा इनिशियल हो जाएगा भाई वी नॉट अपॉन आर, हमारे पास वैल्यू हो जाएगी, आ जाएगी V naught upon R will be equal to final moment of inertia वो कितना हो जाएगा M into R by two का स्क्वायर। फाइनल हमारे पास ओमेगा कितनी हो जाएगी, फाइनली वेलोसिटी वी है at a distance of R by two, इस तरीके से। अब यहाँ से भी हमें देखो सेम रिजल्ट मिलेगा, एम आर स्क्वायर से ये एम आर स्क्वायर कट जाता है, एक आर से ये आर कट जाता है, और हमारे पास यहाँ पे टू का स्क्वायर है, यहाँ पे डिनोमिनेटर में टू है, तो बेसिकली यहाँ पर सिर्फ हमारे पास टू बच जाएगा। यहाँ से भी हमें सेम रिजल्ट मिलता है कि भाई जो वेलोसिटी है वो टू टाइम्स वी नॉट हो जाएगी। तो कॉन्सेप्ट वही है, Angular Momentum कांस्टेंट रहेगा हमारे पास। लिखने के दोनों तरीके हैं, पॉइंट मास की तरह लिख लो, चाहे उसको आप इस तरीके से मोमेंट ऑफ इनर्शिया और ओमेगा के टर्म्स में लिख लो, आंसर सेम आएगा। A solid sphere is rotating freely about its symmetry axis in free space. The radius of the sphere is increased, keeping its mass same. Which of the following physical quantities would remain constant? हमारे पास एक इस तरीके से स्फीयर था, वो रोटेट कर रहा था ऐसे, और उसको बड़ा कर दिया हमने। तो जब उसको हमने बड़ा किया है तो यहाँ पर उसका Angular Momentum कांस्टेंट रहने वाला है, क्योंकि उसके ऊपर कोई भी टॉर्क नहीं लग रहा था, है ना। तो टॉर्क की वैल्यू ज़ीरो है, तो इस तरीके के आपसे बार बार सवाल पूछे जाते रहेंगे। ऐसे में हमारे पास Angular Momentum कंजर्व रह जाता है। C is our correct answer. ये जो छोटा सा वीडियो आपने देखा, एक छोटा सा पार्ट है एक बहुत ही प्यारे से सुंदर से क्रैश कोर्स का, जिसमें हमने 43 डेज में पूरी की पूरी 11th और 12th की फिजिक्स, Colourful Notes और बहुत सारे PYQs के साथ सॉल्व कर लिया है। Link is in the description. In fact आप कलरफुल पीडीएफ को वहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हो, डाउनलोड कर लो। हम मिलेंगे फुल कोर्स में।